यह पूरा शंप्शान इस तरह है और शंप्शान के पास में एक मंदिर बनाया गया संदर जिसका नाम है सब समी देश्वुरा कि यानि कि अंदर आपने कावा सुने न कहां राजा बोज कहां गंगु तेली वो एमपी भोपाल के शाशकते हैं तो उन्हें ने इस कीले के ऊप इस सब्सक् Lane सर अंदर बाहर का स्टेचू बंता है यानि कि बाहर पेर अंदर फिर को न मूर्थी पटाते हैं जहां पहले अंदर 9 पी आंध no fid का च्ठा को काट पर मूर्ती बनाया फिर उसके बाहर सरसून दीर अधे इस के बाहर जितनी भी मुर्थिया आए उसको आप देखेंगे चुन-चुन कर तोड़ा, किसी का हाथ नहीं, किसी का पेड नहीं, किसी का मूँ नहीं, चुन-चुन कर तोड़ा, इधर भी टुपे हुए मंदीर है सर यह सर और वह वाला जो गेट है वो दास्यों के आने के ल जो पानी का दलाब देख रहे हैं, यह से इस के लिए के ऊपर चोड़िया सी पानी के दलाब, यहां राणियों का आना, नहाना, मंदिर दर्शन करना, शीव पूजन करना, सुंबार का व्यत रखना, सभी यहीं से होते हैं, यह सभी बारिश का पानी नीचे जो पिलर देख रहे हैं, तो पिलर के इधर के आएगी पिलर सुरंग निकलती थी, जो अभी बंद कर दिया, यानि कि वहां से राणिया सुरंग के द्वारा आना, जिसको भी पाने में डूबी हुए है, और वहां से वापिस के आएगी पूरी तरीके से निकलना, तेरा किलोमेटर के एरिया में बाउंटरी बना हुआ है, सामने वाला हवेली जैमल पत्ता रठोड का हवेली डिस्टोइड हवेली है, और यह एक आश्र में निर्भाइनाथ रिश्री का जहां उन्होंने तपश्या करी थी, कहा जाता है कि सर जर्णा जरे, गोमुख बरे, निर्भाइनाथ की ठोड, कठोड तपश्या करे, तपवे गढ़ चितोड गढ़, यानि कि आपने भी किसी समय क्या है कि तपश्या करी होगी किसी रोब में, तब आप संतोर विरो की भूमी को चितोड गढ़ के उपर विजिट कर रहे हैं, यह मंदीर है, ऐसे 113 मंदीर है दो गजए दो जिसकी लेगे तो इसमें, हाँ, तीन फैस ब्रह्मा विष्णु महेश, अधराई यहां से आपको फेस देख रहे हैं अधर, आप से अंदर एक इसे अंदर तीन फेस है, यानि कि ब्रह्मा विश्णु महेश, मही जन्म देने वाला मही मारने वाला, और मही प रूप में शिव जी के सामने नंदी है तो तीन इंटी बना एक दो तीन बाहर की मूर्तियों को तोड़ रखा सकते हैं इतनी मूर्तियों देखोंगे किसी का हाथ में किसी का मूह नहीं चुन-चुन कर इस किले के ऊपर तोड़ रखा इधर आई गनेश जी सामने सर गनेश जी उनके साथ में उनका दो वाइफ रिद्धि और दो पुत्र नीचे शुबंड ला सूंड राइट साइड में है यानि ऐसे क्या है कि मूर्तिगरों में इस्थापित नहीं करता है यानि कि यह क्या है कि जो मूर्ति है सर राइट साइड वाली सूंद हमेशा मंदिरों के जैसे किया इनका डेली पूजा करना बता है और उस समय का कल्चर जो चलता था वो कल्चर इसके उपर देखेंगे आई आई आप विश्णु मैश बर्मा जी का आसन होता ना लोटस बिल्कुल नीचे से देखेंगे तो एक कमल का आर्किटेक किया गया यानि कि टेंपल को कमल क इसको बुरी शक्तियों आत्मा से बचाने के लिए यह जेन लोग को दिखाया गया है लोकल आर्ट यह जो रामायन महाभारत का लिन आउशेश को का रहे गया है यानि कि क्या है कि सहल जहां अश्व में कि यह वहारा ना उसका राजस्तान की खाश्यत है सर अगर कपड़े आर्कीटेक्ट देखना हो आप को पध़्र पर आरकीटेक्ट देखना हो तो राजस्तान अवल यहां क्या इसर क्या है की अंगली निकल तरीकते हैं यह सब seasonal stone काय बढ़िए सको तोनने में 10 वर्श्व का समय लगा कि यह पहले ना थेवा कला गया उपर सबसे उपर गोड को बढ़ाया गया सभी मुर्तियों को सर तोड़ रखा है और इधर की साइड में लोकल कल्चर दिखाया गया अधर दिखेंगे हैं हाई है टेंपल का जो बार है वह एलिफेंट के ऊपर यह राणियों को पर्था चलती है लोकल पप्लिक को दिखाया गया जीवन एक बारात का और युद्ध का वर्णन है और टेंपल को बुरी शक्तियों आत्मा से बचेने के लिए एक ब्लेक स्टोन ल विष्णू मैस अबहुरों आत्र कर को बार टेंपल को बैसे बारो प्लेक से लिए एक बार टेंपल कर दो बार टेंपल तेसके लोग ड़ बार टेंपल कर अभी यह लिए खेरां। झाल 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 झाल